हेलो एवरीबॉडी, आज जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो है nature of Indian Constitution, जिसमें हम देखेंगे कि क्या जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल है या फिर यूनिटरी है। अगर वो फेडरल है तो ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जो कि सपोर्ट करते हैं फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन को, और अगर वो नहीं है तो ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जो कि सपोर्ट करते हैं not a federal constitution को। जब बात भारतीय संविधान के नेचर के बारे में आती है तो यहाँ पर अलग-अलग व्यूज़ सामने आते हैं। जब nature of Constitution के बारे में बात होती है तो यहाँ पर अलग-अलग ओपिनियंस दिखाई पड़ते हैं। कुछ ज्यूरिस्ट का ये कहना है कि जो भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन है वो Quasi Federal है। Quasi Federal का मतलब होता है similar to a federal system, और ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो भारतीय संविधान है उसके कुछ फीचर्स फेडरल के हैं और कुछ फीचर्स Unitary Constitution के हैं। पर जब बात आती है मेकर ऑफ Indian Constitution की, तो यहाँ पर जो मेकर्स ऑफ Indian Constitution है उनका ये कहना है कि जो भारतीय संविधान है वो फेडरल है नेचर में। डॉक्टर बी आर अंबेडकर का भी यही कहना था कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल है। अब यहाँ पर इस बात को तय करने के पहले कि जो भारतीय संविधान है वो फेडरल है या नहीं है, इससे पहले ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि हम जानें कि फेडरलिज्म का मतलब क्या होता है। कुछ फीचर्स ऐसे होते हैं जो कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। फेडरलिज्म का जो बेसिक प्रिंसिपल है वो है डिवीज़न ऑफ पावर, मतलब पावर का यहाँ पर डिवाइड होना ज़रूरी है। जब बात आती है सेंटर और स्टेट की, तो वे एक दूसरे के सबऑर्डिनेट नहीं होते बल्कि कोऑर्डिनेट होते हैं। इसका मतलब ये है कि जो सेंटर और स्टेट है वो एक दूसरे के नीचे नहीं आते हैं बल्कि साथ-साथ काम करते हैं और इंडिपेंडेंटली काम करते हैं अपने-अपने एरिया में। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो जो फेडरलिज्म होता है वो यूनिटी इन डाइवर्सिटी को लेकर आता है। डाइवर्स होने के बावजूद भी एकजुट रहना और जो कॉमन नेशनल गोल्स हैं उनको अचीव करना, सेंटर और स्टेट के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको प्रिवेंट करना और साथ ही साथ उनको सेटल करना। यही वजह थी कि जो इंडियन फेडरलिज्म है उसे इस तरह से डिवाइस किया जाए कि यहाँ पर जो सेंटर है वो स्ट्रॉन्ग हो। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा फेडरल फीचर्स को अडॉप्ट किया गया, पर हम ये नहीं कह सकते कि ये पूर्णतः फेडरल है। अब हम यहाँ पर जान लेते हैं कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एसेंशियल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है। यहाँ पर जो पहली कैरेक्टरिस्टिक है वो है सुप्रीमेसी ऑफ लॉ। जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो सुप्रीम लॉ होता है। जो शब्द लॉ है वो इन्वॉल्व करता है रूल्स को, रेगुलेशंस को, बाय लॉज को, नोटिफिकेशंस को, ऑर्डर्स को, ऑर्डिनेंसेस को और इवन कस्टम्स को भी। जो एक फेडरल स्टेट होती है वो अपने एग्जिस्टेंस को डिराइव करती है कॉन्स्टिट्यूशन से।
जिस भी प्रकार की जो पावर होती है, चाहे फिर वो लेजिस्लेटिव हो, एडमिनिस्ट्रेटिव हो या फिर जुडिशियल हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल पे हो या फिर स्टेट लेवल पे हो, उसे कंट्रोल किया जाता है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 बताता है, आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में बताया गया है कि स्टेट के द्वारा ऐसा कोई भी लॉ नहीं बनाया जाएगा जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 में दी गई राइट्स को वापस ले लेता है। अगर ऐसा कोई भी लॉ बनाया जाता है जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 के अगेंस्ट है, तो ऐसे लॉ को वॉइड कंसिडर किया जाएगा। फेडरलिज्म का जो नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है वो है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर। फेडरलिज्म की जब बात आती है तो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट प्ले करता है। यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर की बात की जा रही है सेंटर और स्टेट के बीच में, और इसके साथ ही जो अदर कोऑर्डिनेट बॉडीज़ होती हैं। ये जो डिवीज़न है गवर्नमेंटल पावर्स का नेशनल और रीजनल गवर्नमेंट में, ये किया जाता है तीन लिस्ट की सहायता से, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट। ये जो लिस्ट हैं ये सेवन स्केड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में बताई गई हैं। सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट डील करती है इस इशू के साथ में जो कि मेंशन किया गया है यूनियन लिस्ट में। स्टेट गवर्नमेंट उन एरियाज़ पे लेजिस्लेट करती है जो कि स्टेट लिस्ट में मेंशन किए गए हैं, और कॉन्करेंट लिस्ट में जो चीज़ें दी गई हैं वहाँ पर सेंटर और स्टेट दोनों ही फंक्शन करते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट है ये कैनेडियन कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। इसके बावजूद भी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इन तीनों ही लिस्ट में मौजूद नहीं होती हैं। इन्हें कहा जाता है रेसिडुअरी पावर्स। ये जो पावर्स होती हैं ये प्राइमरीली सेंटर के पास ही रहती हैं, जैसा कि बताया गया है एंट्री 97 ऑफ आर्टिकल 248 में। इसके पीछे रीज़न ये है कि जो पार्लियामेंट है उसे कॉम्पिटेंट बना दिया जाए ताकि वो लेजिस्लेट कर सके ऐसे किसी भी मैटर पे जो कि अभी आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता है। फेडरलिज्म का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ये है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए। एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन रिटन होना चाहिए। जो एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन होता है उसके अंदर काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, इसलिए बिल्कुल इम्प्रैक्टिकल हो जाएगा कि अगर इतना इम्पोर्टेंट चीज़ भी नहीं लिखी जाए। कॉन्स्टिट्यूशन की सुप्रीमेसी को बनाए रखने के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो रिटन हो। फेडरलिज्म का नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक है रिजिडिटी। जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसे रिजिड और परमानेंट होना चाहिए।
Constitution में अमेंडमेंट लाने का जो प्रोसीजर होता है उसे रिजिड होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आसानी से अमेंडमेंट किया जा सके कॉन्स्टिट्यूशन में। अगर ऐसा नहीं किया जाएगा तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक प्रिंसिपल्स होंगे उन्हीं को यहाँ पर थ्रेट हो सकता है। पर यहाँ पर इसके साथ ही जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो फ्लेक्सिबल भी होना चाहिए। रिजिड का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो इनफ्लेक्सिबल हो जाए। जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक ऑर्गेनिक डॉक्यूमेंट होता है। समय में बदलाव के साथ साथ जो प्रोविजंस हैं वो भी इस प्रकार से लिखे जाने चाहिए और इतने फ्लेक्सिबल होने चाहिए कि बदलती समय की ज़रूरतों को भी वो अपने अंदर ले ले। फेडरलिज्म का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है अथॉरिटी ऑफ कोर्ट्स। जुडिशरी के पास में फाइनल अथॉरिटी होती है कॉन्स्टिट्यूशन को इंटरप्रेट करने की। इसके पीछे वजह ये है कि यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशन है जुडिशरी का, वो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन बनता है जो कि डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करता है सेंटर और स्टेट के बीच में। जब बात इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की आती है तो जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट है वो फेडरल ट्रिब्यूनल है और इसी के साथ ही ये जो सारी पावर्स हैं और जो कॉम्पिटेंसी है वो सुप्रीम कोर्ट के पास है। सुप्रीम कोर्ट को ऑथराइज़ किया गया है इन पावर को एक्सरसाइज करने के लिए by way of article 131 of Indian constitution. अब यहाँ पर ये बात आती है कि ऐसे कौन से प्रोविजंस हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो कि फेडरल प्रिंसिपल को सपोर्ट नहीं करते हैं। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा डबल पॉलिटी सिस्टम को ले डाउन किया गया है। यहाँ पर स्टेट और सेंटर के पास में अपनी एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है। यहाँ पर हम ये नहीं कह सकते कि स्टेट सेंटर के सबॉर्डिनेट है। इसके बावजूद भी यहाँ पर कुछ स्ट्रॉन्ग सेंट्रलाइजिंग टेंडेंसीज हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि मैक्सिमम पावर प्रोवाइड करती है सेंट्रल गवर्नमेंट को। जब कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया जा रहा था तो यहाँ पर फ्रेमर्स के द्वारा इस बात को सोचा गया था कि अगर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसे स्ट्रॉन्ग नहीं रखा गया तो यहाँ पर जो कंट्री है वो छिन्न भिन्न हो सकती है। यहाँ पर जो दूसरा प्रोविज़न है जो कि सपोर्ट नहीं करता फेडरलिज्म को, वो है union of states. Article one of Indian constitution बताता है कि इंडिया एक यूनियन ऑफ स्टेट्स है। अब यहाँ पर इस बात को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि यहाँ पर जो शब्द यूनियन इस्तेमाल किया गया था, क्या ये शब्द इंटेंशनल था या नहीं था। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पर भी शब्द फेडरेशन इस्तेमाल नहीं किया गया है, पर जो शब्द यूनियन है उसे इस्तेमाल किया गया है। जो वर्ड फेडरेशन है वो कॉन्स्टिट्यूशन के ड्राफ्ट में था, पर बाद में उसे रिमूव कर दिया गया था। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि ये बताता है कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल नहीं है, वो है अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर्स।
जो अलग अलग स्टेट के गवर्नर्स का अपॉइंटमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। गवर्नर कॉन्स्टिट्यूशनल हेड होता है स्टेट का और साइमल्टेनियसली वो सेंटर का रिप्रेजेंटेटिव भी होता है। Central government under article 355 यहाँ पर इंश्योर करती है कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल ना हो स्टेट में और जो स्टेट्स हैं उन्हें इंटरनल और एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस से बचाया जा सके। तो यहाँ पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास में अथॉरिटी है under article 356 of Indian constitution कि वो प्रेसिडेंट्स रूल को इम्पोज कर सकती है स्टेट में। और ये यहाँ पर ड्यूटी है गवर्नर की कि वो इन्फॉर्म करे सेंटर को कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो चुकी है स्टेट में। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बताता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है वो है सिंगल सिटीजनशिप। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने प्रपोज किया है सिंगल सिटीजनशिप पूरी कंट्री में। फेडरल कंट्री जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वहाँ पर डुअल सिटीजनशिप होती है। यहाँ पर जो सिटीजन्स हैं उनकी पहली लॉयल्टी रहती है अपनी स्टेट के समक्ष और फिर यहाँ पर उनकी लॉयल्टी रहती है सेंटर की समक्ष। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बताता है कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो फेडरल नहीं है, वो है कि यहाँ पर पार्लियामेंट के पास में पावर है कि वो लेजिस्लेट कर सकती है नेशनल इंटरेस्ट में। इसके साथ ही पार्लियामेंट के पास में पावर है कि वो नई स्टेट्स को फॉर्म कर सकती है और बाउंड्रीज़ को ऑल्टर भी कर सकती है एग्जिस्टिंग स्टेट्स की। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बताता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है वो है यूनिफाइड जुडिशरी। इंडिया में सेंट्रलाइज्ड जुडिशरी है जहाँ पर एक सुप्रीम कोर्ट है जो कि टॉप पोजीशन पे है, पर जब हम बात करते हैं फेडरल सिस्टम की तो वहाँ पर डुअल सिस्टम ऑफ कोर्ट्स होता है। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बताता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है वो है इमरजेंसी प्रोविजंस। जब इमरजेंसी डिक्लेयर की जाती है तो यहाँ पर जो सेंटर और स्टेट के बीच में जो डिवीज़न ऑफ पावर है उसमें एक वाइटल चेंज आता है। अगर प्रेसिडेंट को सही लगता है तो Constitution of india का आर्टिकल 356 कहता है अगर यहाँ पर ऐसा प्रतीत होता है कि जो स्टेट है वो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स के हिसाब से अपने आप को रन नहीं कर पा रही है तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है वो डिसॉल्व कर सकते हैं लेजिस्लेचर को और जो अदर स्टेट मशीनरीज़ हैं उनको भी, और यहाँ पर पूरे फंक्शंस अपने हाथ में ले सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो कि बताता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है वो है रिप्रेजेंटेशन। जब बात रिप्रेजेंटेशन इन लेजिस्लेचर की आती है तो यहाँ पर एक्चुअल फेडरेशन जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वहाँ पर जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है वो सेम प्रोसीजर इंडिया में एप्लीकेबल नहीं होता है।
फोर्थ स्केड्यूल ऑफ Constitution कहता है कि जो स्टेट का रिप्रेजेंटेशन है वो हैवीली फ्लक्चुएट होता है। जो लार्जेस्ट रिप्रेजेंटेशन है वो उत्तर प्रदेश का है जो कि है 31, और कितनी ही ऐसी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं जहाँ पर जो रिप्रेजेंटेशन है वो सिर्फ एक है। जो नेक्स्ट पॉइंट है जो कि बताता है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन फेडरल नहीं है वो है रेसिडुअरी पावर्स। रेसिडुअरी पावर्स वो पावर्स हैं जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई है। ऐसे सब्जेक्ट्स जो कि यूनियन लिस्ट में, कॉन्करेंट लिस्ट में और स्टेट लिस्ट में मौजूद नहीं हैं, ऐसे सब्जेक्ट्स को लेजिस्लेट करने की पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है। ये पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को सुपीरियर बनाती है। हम ये कहकर कंक्लूड कर सकते हैं कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो एम्पावर करता है सेंटर को कि सेंटर इंटरफेयर करे स्टेट के मैटर्स में, और इस वजह से ये स्टेट को सबऑर्डिनेटली प्लेस करता है और इसी वजह से फेडरल प्रिंसिपल्स वायलेट होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो ना प्योरली फेडरल है ना वो प्योरली यूनिटरी है। उसमें कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दोनों की है, इसलिए वो एक Quasi Federal Constitution है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन है विथ यूनिटरी फीचर्स और एक यूनिटरी कॉन्स्टिट्यूशन है विथ फेडरल फीचर्स।